हालो एब्रिवन स्वागत आपका सुखी क्लासेज पे मैं आपका अपना सुखी सर हाधिर हूं अपने नए अपिसोड के साथ आम बैक विद मैं न्यू अपिसोड अगर आप मेरे चैनल पर नए है तो चैनल को सस्क्राइब कर दीजेगा और बैल आइकन पे क्लिक कर दीजेगा ताकि मेरे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे तो मेरे प्यारे दोस्तो चलिए आज इंगलिश की महपिल शुरू करते हैं हम अपने नए टॉपिक के साथ आज का हमारा टॉपिक होगा मेरे प्यारे दोस्तो जैसा कि आप जानते हैं हम लाइफ के कोडिंग करें हमने 10 questions का formula था time word doer plus action बोल के बताएगे एक बार time word doer plus action बहुत बढ़ी है मेरे प्यारे दोस्तो फिर हमने सबसे पहले किया था daily life past life coming life process now we are going to talk about completion आज completion की बात करेंगे जो काम अभी अभी खत्व हुए है उनके बारे में हम बात करेंगे या फिर आपने ऐसा किया हुआ है अब उनके बारे में सवाल करेंगे आप ठीक है जैसे क्या आप उनसे मिले हुए है have you met him क्या आपने ताज मेहल देखा हुआ है have you seen the ताज क्या आप खाना खा चुके हैं have you taken food क्या आपने चाई पी ली have you taken tea क्या आपने singer movie देख ली क्या उसने singer movie देख ली yes इसी तरीके के जो dialogues हैं उनको आज हम discuss करने वाले हैं तो चलिए मेरे प्यारे दोस्तों चलते हैं आगे बढ़ते हैं let's move ahead so आज की हमारी life completion or you can say that complete life complete life completion completion की दोस्तों हम बात कर रहे हैं completion मतलब जो का अभी अभी हुआ है उसके बारे में जैसे मैंने बोला सरकार मैंने ये action कर लिया है और मैंने इसकी आपको statement बताई थी I have action plus third form do you remember it? मैंने action कर लिया है मैंने action कर चुका हूँ या मैंने action किया हुआ है मैं जा चुका हूँ I have gone मैं पी चुका हूँ I have taken मैं लिख चुका हूँ I have written जैसे मैं पूछती है न क्या आपने लिख लिया जी मैंने लिख लिया I have written मैंने homework कर लिया I have done homework मैंने मेरा काम complete कर लिया I have completed my work तो उसे के बारे में I have action plus third form यही अगर मालू हम third person के बारे में बात करते हैं मतलब singular के बारे में बात करते हैं तो he has action plus third form क्या बोलेंगे He has action plus third form उसने action कर लिया है यहाँ पे plural और यहाँ पे singular तो अब इसका सवाल पूछेंगे मेरे प्यारे दोस्तों इधर सवाल पूछने के लिए हम बोलेंगे Have you action plus third form यह question mark यानि हाँ आगे आ जाएगा क्या मैंने तोड़ा ही Have I broken this Have I taken it क्या मैंने बताया है Have I told Like this इस तरह की तो आप यहाँ इससे भी बना सकते हैं लेकिन अभी मैं आपको डिरेक्ट बता रहा हूं कि मैं आपसे सवाल पूछू क्या आपने मेरी last video देखी है Have you watched my last video Tell me Yes I have watched your last video So अगर आपने हाँ कहना है जी हाँ मैंने action किया है तो Yes I have action plus third form Yes I have action plus third form मना आपने करना है No I have not action plus third form हाँ जी मेरे प्यारे दोस्तों क्या आपने action कर लिया है आपने मेरे दिल में घर बना लिया है हाँ जी करते रहना ऐसी भरकते लेकिन यहां आजाओ पहले English सीख लेते हैं English सीखने के बाद जो मज़ा आएगा उस मज़े का मज़ा जो है इतना मज़ेदार है आप बता भी नहीं सकते आईएगा Come back to the points Have you action plus third form Have you Action plus third form क्या आपने action किया है क्या आपने लिख लिया Have you written अगर आप बोल जी मैं मैंने लिख लिया Yes, I have written नाजी सरकार No, I have not written इसी से अगर हम singular की बात करें singular की अगर हम बात करतें तो has मेरे सरकार आगे आजाएगा और has He action plus third form यह सवाल हो गया क्या उसने action कर लिया है क्या वो चला गया है Has He gone क्या वो आच चुकी है Has He Come क्या आपने मेरा last episode देख लिया है Have you watched my last episode क्या आपने pizza खाया हुआ है Have You taken pizza क्या उसने pizza खाया हुआ है Has He taken pizza Got it तो अगर वो बोलता जी मैंने action किया हुआ है या मैं action कर चुका हूँ yes, I have sorry, he has action plus third form मना करते हैं मेरे प्यारे दोस्तो यह लेजिएगा, मना हमने कर दिया है जैसा तुम कहोगे वैसा ही कर देंगे याद करो, याद करो मेरे कुछ पल मुझे को दे दो बाकी सारे दिन लोगो तुम जैसा, जैसा कहते हो, सब वैसा वैसा होगा बस मुझे ट्वैंटी मिनट्स रोज की दे दिया करो मेरे वीडियो के लिए फिर जैसा जैसा तुम कहते हो English में वैसा वैसा होने वाला है मेरे प्यारे दोस्तों, ठीक है keep watching my video, keep sharing my video and keep commenting on the video okay, so देखिएगा बड़ा असान तरीका है, उमने पिसली वीडियो में बता था, इसमें बता रहे हैं बस आपकी महनत की जरूरत है, you need to work hard here okay, if you do it, then definitely you can speak English you can learn English, okay अभी हम बात करें actions के साथ इसमें हम कैसे बोलेंगे, चलिएगा, आईएगा actions के हम heading लेते हैं सरकार यहां पर actions, पहला actions लेते हैं right, मैं हम आपसे पूछती है लिख लिया आपने आपने लिख लिया have, you third form यहां पर right की third form, return right की third form, return देखें मेरे प्यारे दोस्तों आपको actions याद करने ही पढ़ेंगे कोई shortcut नहीं है इसका आपको actions तो याद करने ही पढ़ेंगे याद, याद तेरी yes मुझे English बुलवाएगी ठीके, हाँ, मेरी याद तो English बुलवाएगी याद रखना, मुझे दुआओ में अच्छा सम्झाता हूं दुआओ में याद रखना right have you written yes, I have written no, I have not written अब I have को शोट में I've बुल देंगे I've, क्या बुल देंगे I've I've लिख के बताता हूं, मेरी प्यारे दोस्तो I've I've action plus thal form I've action plus thal form yes, wonderful so have you written, yes, I have written यही यहाँ पूस्ते है क्या उसने लिख लिया है बताओ जरा yes, has he written अगर उसने लिख लिया है तो उसका जवाब दो मेरे प्यारे दोस्तो yes हाँ जी, yes, he has written चलिएगा आप ये चस्मे वाले लड़की आप मना करो no बहुत बढ़िया, no he has not written चलिएगा next example लेते है मेरे प्यारे दोस्तो take my lecture क्या अपने मेरे ले ले लिया have you, क्या बनेगा हाँ, taken take the third form, taken have you taken my lecture yes, I have taken your lecture no, I have not taken your lecture yet मैंने अभी तक आप का lecture नहीं लिया है so has Kavita taken my lecture yes, she has taken your lecture no, she has not taken your lecture next complete complete your task complete your task क्या आपने अपने अपना काम पूरा कर लिया अपनी तास्क पूरी कर लिया जो टास्क मैंने लास्ट वीडियो में दी थी क्या आपने पूरी कर लिया have you completed your task aha, no ये गलत बात है, ये बुरी बात है इस तरहां दिल दुखाना बुरी बात है यू ना छोडा करो तुम पर एक्टिस को यार वरना एंगलिस में लाले पढ़ जाएंगे वापीस आजा यहां पर complete your task have you completed your task yes, I have completed my task no, I have not completed my task, has he completed his task yes, he has completed his task no, he has not completed his task next, लेते हैं मेरे प्याने दोस्तो finish your work finish your work क्या आपने अपना काम पूरा कर लिया है have you finished your work yes, I have finished my work no, I have not finished my work he, has he finished his work yes, he has finished his work no, he has not finished his work next, हम लेते हैं मेरे प्यारे दोस्तों watch three idiots अपने three idiots देखी है देखी ही है क्या तो बताओ ना फिर have you watched watch की थार फर्म watched have you watched three idiots yes, I have watched three idiots no, I have not watched three idiots similarly हम यहाँ पे बनाएंगे has he watched three idiots yes, he has watched three idiots यहाँ singular की हम बात करते हैं यहाँ plural की बात करते हैं ओके यहाँ plural यहाँ singular यह single, यह mingle हाँ यह plural, यह singular तो मेरे प्यारे दोस्तों देखी हैं मैं आपको एक बात बता देता हूँ अगर आप मेरी वीडियो को बिना स्किप करें देखेंगे और समझने की कोशिश नहीं करेंगे बलकि implement करने की कोशिश करेंगे तो दुनिया की कोई ताकत नहीं रोक सकती है I told you my dear implement is a good idea otherwise idea is useless हाँ जी implement is a good idea otherwise idea is useless so मेरे प्यारे दोस्तों अगर आपकी task incomplete है देखे 99% is not equal to 100% आपको 100% ही देना पड़ेगा एंगली सिखने के लिए जैसा हम कहते है वैसा ही करना पड़ेगा अगर आप ऐसा करते है तो कसम कुदा की तुम दिन को कहो दिन तो हम रात नहीं तो गलत हो गया मैं अगर दिन को दिन कहूं तो दिन को इंगलिश में दिन कहना रात कहूं तो रात कहना है जैसा जैसा मैं कहूं वैसा वैसा करो फिर जैसा जैसा तुम बोलोगे दुनिया वैसे वैसे बोलेगी आजो धर्ती को आसमा पे लाने वाला चाहिए जिसको इंग्लिस नहीं आती उसको हमारा लेक्चर देखना चाहिए आजे येगा have you action plus third form क्या आपने action किया है has you action plus third form क्या उसने action किया है ये simple सी trick थी मेरे प्यारे दोस्तों इसको बोलने की अगर आप चाहते कि कुछ example और लिए जाए तो चलिएगा मैं आपको मना नहीं करूँगा मैं एक दो example और ले लेता हूँ buy a new car मैंने एक नई कार खरीदी है क्या आपने एक नई कार खरीदी है have you bought a new car have you bought a new car yes I have bought a new car no I have not bought a new car has Anil bought a new car yes he has bought a new car no he has not bought a new car जो भी नई student है please वो दिमाग नहीं लगाईएगा बिलकुल भी नहीं लगाईगा दिल से काम लीजिएगा हम बच्चों को पौटते हैं दिल लगाके पढ़ले बच्चों को कहते हैं दिल लगाके पढ़ले मन लगाके पढ़ले दिल जहां लग जाता है वहां सारी हदे पार हो जाती है तो अंगली से दिल लगा लो अगर कसम खुदा की एक बदिल लगा लिया ना इससे फिर ये तुम्हे निराश नहीं करेगी अगर आपने कोई काम किया तो मैं उससे पोछूँगा आप चले गए अरे क्या वो चली गई वो चली गई वो चली गई चली गई इंगलीश मेरी देखता मैं रह गया कभी ने पकड़ उसको ला वापिस और फिर से बॉल येस आई हाव गॉट यू पा लिया है मैंने तुम्हे पा लिया है इंगलीश का लेक्चर अब नहीं खोना ओ मेरे सोना आजा फिर से मत रोना इंगलीश का रोना ओके तो हैज एक्षिन प्लस थर्फार्म ये हमारा दोस्तो लेक्चर था मैं सारा होमवर्क आपको जो और एक्षिन से वो सारे के सारे उसमें डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगा ये मान करके चले कि दुनिया का बेस्ट टीचर आपको पढ़ा रहा है और दुनिया के बेस्ट टुडेंट आप है आपको इंगलीश आएगी ये आएगी और के जिस्ट कीप प्रक्टिसिंग और कीप कमेंटिंग इप शेरिंग मैं वीडियों and keep telling me are you improving or not or have you improved your last classes or not okay so have a great time bye-bye take care chow chow